साथ्यो बुद्ध कहते हैं, इस पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा कीमती समय है, इसलिए इसे बरबाद ना करें, नहीं तो अंत में आपको पच्छतावे के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। पैसा कमाने के भी कुछ नियम होते हैं, जिसका पालन करना जरूरी होता है। जीवन में ज्यादा धनवान बनने के लिए धन को जमा करना और उसे काम पर लगाना आना भी जरूरी होता है। तब ही आप एक धनवान व्यक्ति बन सकते हैं। आईए जानते हैं, पैसा कमाने के साथ तरीके जो आपको ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाने में आपकी मदद कर सकते हैं। पैसे कमाने का तरीका जानने से पहले यह जानना जरूरी है कि पैसे को किस प्रकार से कमाया जा सके धन्वान बनने के लिए पैसों का होना बहुत जरूरी होता है और पैसा कमाने के लिए पैसा कमाने का तरीका जानना भी बहुत जरूरी होता है तो आईए जानते हैं, पैसा कमाने के वो साथ तरीके, जिससे हम यह जानेंगे कि जल्दी पैसा कैसे कमाए दोस्तों पैसा कमाने का पहला जो नियम है, वो यह है कि ज्यादा पैसा कमाने पर ध्यान दे अक्सर लोग पैसे बचाने के पीछे जीवन भर भागते रहते हैं लेकिन ये किसी भी तरीके से सही नहीं है पैसा बचाना चाहिए मैं यह नहीं कहता कि आप पैसा ना बचाओ लेकिन पैसे बचाने की बजाए पैसा कमाने पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए और फिर आप अपने पैसों को ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करें जहां से आपको अच्छा रिटर्ण मिलता रहे बहुत लोग ऐसे भी होते हैं जो अपने पैसों को बैंक में रखते हैं ऐसे ही बैंक में पैसे को रखने से कोई फायदा नहीं होता इसलिए पैसे को सेविंग करने से ज्यादा, कहीं पर इन्वेस्ट करने में ज्यादा ध्यान देना चाहिए ताकि आप आने वाले समय में खुद को आर्थिक रूप से मुक्त महसूस कर सकें दोस्तों, पैसा कमाने का दूसरा नियम यह कहता है कि पैसों से दो कदम आगे चले मेरे कहने का मतलब यह नहीं है कि आप पैसे को छोड़ कर आगे चले जाओ बलकि मेरे कहने का मतलब यह है कि ऐसे काम करो जिसमें आपको पैसे के लिए काम ना करना पड़े बलकि पैसा आपके लिए काम करें यानि अपने पैसे को ऐसी जगह पर लगाओ जहां पर तुम्हें जाने या फिर वहां पर काम करने की जरूरत ना पढ़े अगर मैं आपको एक एक एक्जामपल दे कर बताओं पैसे के पीछे नहीं भागते बलकि वह लोग समय को ज्यादा सीखने और समझने में लगाते हैं फिर अपनी मन्जिल की रफ्तार को और भी तेजी गती से बढ़ा लेते हैं इन सभी कामों में मेहनत की भरपूर आवश्यक्ता होगी वैसे भी आप अगर अपने सपने को बहुत कम उम्र में पूरा करना चाहते हैं तो अभी से मेहनत करना शुरू कर दो दोस्तों पैसा कमाने का तीसरा नियम यह कहता है कि सीखे और कमाए पैसा कमाने के लिए पैसे कमाने के पीछे होने वाले सारे गुन को सीखना होगा ताकि आप उसे पूरा कर पाएं सीखने या सिखाने में किसी भी तरह से पीछे ना रहे और पैसे कमाने के लिए जितना हो सके उतना ज्यादा ग्यान को अरजित करें और उसके मध्यम से पैसे कमाएं ताकि आप जो भी स्टार्ट कर रहे हैं, उसमें किसी भी प्रकार से कोई कमी ना हो. पैसा कमाने के तरीके को जानने के लिए नए नए लोगों से मिले और मौका मिले तो किसी के बिजनिस के बारे में जितना जान सके, उतना जानने की प्रयास करें. दोस्तों, पैसा कमाने का चौथा नियम ये है कि शुरुआत आज और अभी से ही कर दो अगर जीवन में अमीर बनना है तो पैसे कमाने का तरीका यह भी है किसी भी स्टार्ट एप को शुरू करने में आगे की दिनों पर ना डाल कर उसकी शुरुआत जितनी जल्दी हो सके उतनी ही जल्दी कर दें क्योंकि इस दुनिया में सिर्फ आप ही नहीं रहते हो ऐसे खयाल सबको आते हैं कल के चक्कर में कहीं आप पीछे ना रह जाओ तो इसलिए आज और अभी से ही लग जाए अपने काम पर ऐसा करने से आप आने वाले दिनों में जरूर आर्थिक रूप से मजबूत बन जाएंगे अमीर बनने का पांचवा नियम यह है कि पैसों का हिसाब किताब रखें अगर जीवन में एस फल होना है तो आप अभी अपने जीवन में जो कुछ भी है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन एक आदत जरूर बनाए रखें वह आदत यह है कि पैसों का हिसाब किताब रखना यह आदत आपके आने वाले दिनों में आपके बहुत ही ज्यादा लाबकारी साबित हो सकती है अपने पैसों का नियमित हिसाब जरूर रखें ताकि आपको पता चल सके कि पैसों को कहां कितना इन्वेस्ट या खर्च करना है साथ ही पैसों को खर्च करते वक्त भी उसका हिसाब बनाना बहुत जरूरी होता है कई सारे लोग यहीं पर गलती करते है वह लोग सारे हिसाब किताब तो रखते हैं लेकिन खर्चे का हिसाब किताब नहीं रखा करते जिस से उन्हें आने वाले समय में काफी नुकसान देखने को मिलता है अमीर बनने का छठा नियम यह है कि फिजोल के खर्च से बचो कई लोग ऐसे होते हैं जो अपने पैसों का अश्य प्रतिशत खर्च अपनी शौक और घूमने फिरने में खर्च कर देते हैं जो कि बहुत ही गलत है यह आदत आपको कभी भी अमीर बनने नहीं देगी फिजोल खर्च करने के बजाए अपने पैसों को ऐसी जगह खर्च करो जहां आपको जरूरत हो किसी महेंगे होटल में जाकर खाना खाने की बजाए पहले यह देख लो कि अपने करियर के लिए कुछ जरूरी चीजों की आवश्यक्ता तो नहीं है अगर है तो पहले अपनी जरूरत की चीजों को ही खरी दो स्टार्ट आप में उप्योग होने वाले सहायक चीजों को खरीदने में जियादा ध्यान दो पैसा कमाने का आखिरी और साथवा तरीका यह है कि धहरे और साय्यम बनाए रखें आपने पैसा कमाने का तरीका तो जान चुके हैं लेकिन इससे कब और कैसे कमाना है ये भी जानना बेहत जरूरी है किसी भी चीज को स्टार्ट करते ही आपको पैसा नहीं मिलने वाला हो सकता है उसमें आप फेल भी हो जाए या तो यहां नौकरी करना ही बहतर होगा और अमीर बनने के सपने को भूलना होगा क्योंकि जिन्दगी भर नौकरी करने से कोई अमीर नहीं बन सकता इसी लिए आपको खुद ही कुछ न कुछ ऐसा काम करना होगा जहां पैसा आपके लिए काम करता हो लेकिन इसके लिए आपको पहले पैसा कमाना होगा और फिर उस पैसे को ऐसी जगह लगाना होगा जहां दिन प्रति दिन आपकी इंकम दुगनी रफ़तार से बढ़ती जाए तो दोस्तों आज आपने जाना पैसा कमाने के साथ नियमों के बारे में यानि कि पैसा कमाने के तरीके जिसमें पैसा कमाने के कुछ नियम आपको बताए गए हैं कि पैसे को कैसे कमाया जाता है और अमीर कैसे बनते हैं लोग उमीद करता हूं कि हमारे द्वारा बनाए गया ब्लॉग आप लोगों को जरूर पसंद आई होगी दोस्तों, अगर आपके पास इससे जुड़े किसी भी प्रकार के कोई प्रश्न या सुझाव हैं, तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं तो साथियो कहानी से आपको कुछ शिखने को मिला, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना